हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं वीडियोस वर्ल्ड चैनल और आज की वीडियो सीरीज़ में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं मैटलैब। तो मैटलैब सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने टोरेंट पर, एक्स्ट्रा टोरेंट पर सर्च किया मैटलैब और मैटलैब 2018 उस पर आया, वो मैंने डाउनलोड किया। फिर उसको आपको क्रैक कैसे करना है, आपको सबसे पहले इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद ये देखिए, ये इंस्टॉल किया मैंने, यहाँ ये मैटलैब का सेटअप था, यहाँ पे ये आर टू थाउजेंड एट, यहाँ से मैंने सेटअप को इंस्टॉल कर लिया। इंस्टॉल करने के बाद मैंने क्या किया, इसके साथ एक क्रैक फोल्डर भी डाउनलोड हुआ है, उसके अंदर मैं गया, यहाँ पर रीडमी में लिखा हुआ है, जब इंस्टॉल किया, इंस्टॉल करते वक्त एक की मांगता है तो एक की मैंने कॉपी कर दिया यहाँ पे, फिर नेक्स्ट किया, उसके बाद वो इंस्टॉल हो गया। इंस्टॉल होने के बाद क्या करना है, जो आर टू थाउजेंड एटीन एक फोल्डर दिया हुआ है, इसके अंदर एक फोल्डर बना रहा है लाइसेंसेज। इसके नोटपैड में आपको दिख जाएगा, लिखा हुआ है कि इस नाम से हमें एक फ़ोल्डर बनाना है, ठीक है। इस नाम से हमने एक फ़ोल्डर बनाया, उस फोल्डर के अंदर हमने पार जो यहाँ पे स्टैंड अलोन नाम की एक फ़ाइल है लाइसेंस, इसको कॉपी कर दिया यहाँ पे। और बिन फोल्डर पहले से यहाँ पे था, दो फोल्डर हो गए, बिन पहले से था क्रैक के अंदर और लाइसेंस फोल्डर हमने बना के उसके अंदर एक फ़ाइल हमने कॉपी कर दी। फिर इन दोनों फोल्डर्स को मैंने कॉपी किया और मैं सी जहाँ पर ये मैटलैब इंस्टॉल हुआ प्रोग्राम फाइल में मैटलैब यहाँ पे 2018 में यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा मैं, क्योंकि यहाँ पे पहले से एक बिन और लाइसेंस नाम का फोल्डर है, तो जब मैं पेस्ट करूँगा तो वो कंटिन्यू और रिप्लेस के लिए बोलेगा, मैंने रिप्लेस कर दिया। उसके बाद हमें इंस्टॉल करना है। यहाँ पर देखिए हमें मैटलैब का आइकन नहीं नज़र आ रहा, ना ही डेस्कटॉप पे नज़र आएगा आपको जब हम इंस्टॉल कर लोगे। तो आइकन कहाँ मिलेगा आपको, बिन फोल्डर के अंदर, ये रहा। और यहाँ से हम मैटलैब को स्टार्ट करेंगे डबल क्लिक करके, ये मैटलैब स्टार्ट हो गया। तो मैटलैब होता क्या है, मैटलैब आपका एक मैट्रिक्स, इसकी फुल फॉर्म है मैट्रिक्स लैबोरेटरी। ये कंप्यूटर प्रोग्राम है जिसमें हम इंजीनियरिंग और साइंटिफिक कैलकुलेशन कर सकते हैं। सिग्नल और इमेज प्रोसेसिंग जैसे कैलकुलेशन के काम हम इसमें करते हैं। और मैंने ये सीरीज़ क्यों स्टार्ट की है, इसलिए क्योंकि मैं करते हैं। देखिए ये जो विंडो है, ये वाली जो विंडो है, इसको बोलते हैं हम कमांड विंडो। यहाँ पे हम कमांड टाइप करेंगे। ये है हमारी वर्क स्पेस, जो भी कमांड टाइप यहाँ पे करेंगे उसका रिजल्ट यहाँ पर भी दिखाएगा, ठीक है। ये डायरेक्टरी है, फोल्डर्स जो भी हैं हमारे डायरेक्टरी विंडो में उसके बारे में दिखाएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। इसमें हम थ्री डी और <laughs> टू डी कर्व्स और कुछ सिमुलेशन भी कर सकते हैं। तो वो लास्ट में बिल्कुल बेसिक से हम स्टार्ट करेंगे और एडवांस तक जाएंगे। और इसकी जो कैटेगरी हो, कैटेगरी मतलब हम किस फील्ड की ओर इसमें जाएंगे, हम जाएंगे स्ट्रक्चर डायनामिक्स की प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे आगे जाके, क्योंकि मेरा पीएचडी रिसर्च फील्ड जो है वो स्ट्रक्चर डायनामिक है, तो हम स्ट्रक्चर डायनामिक की तरफ जाएंगे इसमें। तो आज हम केवल बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा बेसिक मैटलैब की कमांड सीखेंगे, बहुत बेसिक, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे कमांड लाइन है, तो सबसे पहले कमांड लाइन में आपने जैसे कि लैंग्वेज पढ़ी होगी तो उसमें आप कुछ कमांड लिखते हैं प्लस के लिए माइनस के लिए, सेम वैसी है, बस इसमें आपको और थोड़े एक्स्ट्रा टूल्स और थोड़ा ईजी हो गया उससे। तो जैसे कि हमें <coughs> हमें एक प्रोग्राम करनी है कि हमें x बराबर दिया हुआ है टू और y बराबर दिया हुआ है हमें फोर और z बराबर हम लिखते हैं x plus four, x plus y sorry, तो आंसर आएगा हमारा सिक्स। अब इसको इसमें कैसे लिखना है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे डाला x एक वेरिएबल जो इक्वल टू है टू के, फिर कॉमा लगाया और y इक्वल टू फोर, और उसके बाद मैंने एंटर मारा है तो यहाँ पे दिखा रहा है x equal to four two और y इक्वल टू फोर, और यहाँ पे देख लीजिए वर्क स्पेस में भी ये डाटा आ गया है, ठीक है। अब हमने यहाँ पे लिखा z equal to x plus y और एंटर मार दिया, तो यहाँ पे देखिए आप रिजल्ट देख सकते हैं सिक्स, ये सिक्स। इस तरह से इसमें थोड़ा कुछ काम होता है, ठीक है। अब एक कमांड है इसमें सी एल सी, अगर हम सी एल सी टाइप करते हैं तो ये कमांड क्लियर हो जाएगा, ये विंडो क्लियर हो जाएगी। एंटर मारते हैं क्लियर हो गई। और अगर हम क्लियर लिखते हैं यहाँ पे C L E A R clear, फिर एंटर मारते हैं तो जो वर्क स्पेस वाली विंडो है आपकी ये क्लियर हो जाएगी, ठीक है। ओके, स्टार्ट करते हैं थोड़ा सा और आ, एक कैलकुलेशन है उसको करते हैं। जैसे थ्री की power two minus five plus four divide by two plus six multiply by three, ठीक है। इसको कैसे करेंगे हम, एक बार से देख लीजिए, यहाँ से क्लियर हो जाएगा। थ्री की power two minus five plus four by two plus six into three. चलो इसको इसको हम इसको कैलकुलेट करते हैं। तो हम यहाँ पे टाइप करेंगे थ्री, पावर के लिए हम यहाँ ये शिफ्ट प्लस सिक्स प्रेस करेंगे तो कैप लगेगा, पावर टू माइनस फिर एक bracket five plus four bracket close divide two plus six star से होता है मल्टीप्लाई थ्री, और एंटर मारेंगे तो आंसर आ गया ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव। अब हमें क्या करना है, जो आंसर आया है, ये जो आंसर आया है इसका भी स्क्वायर करते हैं और इसमें प्लस करते हैं अंडर रूट ऑफ आंसर। ऐसा कर सकते हैं, देखिए करते हैं। तो हमने यहाँ पे लिखा A N S cap two plus S Q R T bracket में A N S bracket close, एंटर। तो देखिए यहाँ पे ये हो गया है। कैप का मतलब होता है पावर, एस क्यू आर टी का मतलब होता है रूट, और ये 510 आ गया यहाँ पे, ठीक है। अच्छा, इसमें सिंपल हम थोड़ा कर्व भी ड्रॉ कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए हमें x की पावर थ्री माइनस थ्री इसकी कर्व प्लॉट करना है, कुछ इस तरीके से इसकी कर्व आएगी, ठीक है। ये प्लॉट करना है एक्स क्यूब माइनस थ्री। तो देखिए इसके लिए क्या करेंगे हम, यहाँ पे हम टाइप करते हैं ई जेड प्लॉट, प्लॉट, फिर हम क्या करते हैं ई जेड प्लॉट के बाद ब्रैकेट एक्स की पावर थ्री के लिए कैप थ्री माइनस थ्री और ब्रैकेट क्लोज करते हैं और एंटर करते हैं, ठीक है। यहाँ पे आ रहा है आपका फंक्शन अनडिफाइंड फंक्शन और वेरिएबल एक्स, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हमें मैंने जो हाँ, मेरे को जो कर्व बनानी थी वो x की पावर थ्री माइनस एक्स की बनानी थी, और यहाँ पे मैंने टाइप किया है एक्स थ्री, सॉरी ये यहाँ पे हमें जो कर्व बनानी है x की पावर थ्री माइनस एक्स की कर्व बनानी है, ठीक है। तो चलिए दोबारा टाइप करते हैं E Z plot bracket x की power three minus x bracket close enter. Sorry दोबारा मैंने गलत टाइप कर दिया है ई जेड प्लॉट। देखो यहाँ पे हमने अगर हम एरो का की प्रेस करते हैं, जब मैंने एरो अप का की प्रेस किया तो जो भी मैंने अभी तक टाइप किया है वो आ गया है, ठीक है। तो हमें दोबारा टाइप करने की ज़रूरत नहीं है, मैंने टाइप किया और यहाँ पे मैं एडिट कर लेता हूँ। ई एक्स की जगह पर ई जेड आएगा, एंटर मारेंगे। अभी भी मेरी इसमें कोई मिस्टेक है, बार बार एरर आ रहा है। देखो एरर आना अच्छी बात होती है, इससे एरर आने से हम चीज़ों को सीखते हैं। तो हम एरो जो अप एरो है कीबोर्ड का उसको प्रेस करूँगा, जो भी टाइप किया वो आ गया दोबारा से। और यहाँ पे ओ सॉरी एरो किया, ये आ गया। यहाँ पे हमें एक इन्वर्टेड कॉमा लगाना है। अब एंटर मारा है तो आपके पास ये कर्व आ गई, ठीक है। ये कर्व आ गई, किसकी कर्व है, एक्स क्यूब माइनस एक्स की। तो आज की वीडियो में बेसिक था। अगर आपको ये वीडियो अच्छी आई हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। ये वीडियो बहुत एडवांस और डीप लेवल में जाने वाली है, तो अगर आप इसकी आने वाली कमिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। Thank you.